नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे मल्टी टेक्निकल बॉस चैनल में आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं इंडक्षन में जो एक EO की प्रोब्लम आती है उसको किस तरह स्वालू करते हैं पहले मैं आपको दिखा दूं क्या प्रोब्लम आती है यह मैंने को देखिए बीजूइच में ओन हो रहा है और फिर EO आ जा रहा है यह समस्या है हमारी अब इसको किस तरीके से स्वाल्व करते हैं आईए बताते हैं कि सबसे पहले हम इसके सारे स्कुरू खोल लेंगे और यह हमारे इंडक्शन खोल दिया और इसको इस तरीके से हम आउन करेंगे और ये देखिए दोस्तों ये हमने खोल दिया है और ये connector हटा दिया इसका यहां से आप coil plate को खोलेंगे फिर इसकी PC वगेरा चेक करेंगे ये coil plate हमने खोल दिया है इसका connector हटा दिया है तो दोस्तों ये है हमारा part ये देखिए इसमें ये फट गया है तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है इसका filter capacitor है यह जो यह खराब हो गया है आपको यहाँ दिख रहा होगा यह देखिए यह फट गया है इसमें problem है जो हमें विज्वल दिख गई है नॉर्मली दिख गई है इसकत है अब यह लगाना पड़ेगा ठीक है इसी में problem है तो अब हम इसको market से purchase करके लाके लगाएंगे यह filter capacitor है जो हमने अभी निकाला है यह हमारा देखिए फट गया है यह पूरा फट चुका है अब हम इसको market से purchase करके तो इसे filter capacitor गोलते है इसका यह number और रेटिंग है इसी रेटिंग का हमें लाके लगाना है देखिए 4U 400 गोल्ट 80C इसी ratio का हमें लाके लगाना है इसमें यहाँ पर हमने filter capacitor market से purchase कर लिया अब हम इसको fit करेंगे और यहाँ पर हमने fit कर दिया है अब हम इस induction को होन करके देखेंगे दोस्तों और यह देखिए इसने काम करना start कर दिया और हमारा पानी भी गरम हो रहा है और इस तरीके से हम घर पर यसानी के साथ induction को मातर 50 रुपे खर्चे में हमने इसे पूरा ठीक कर दिया है अगर यही market ले जाते तो 3-4 रुपे खर्चा आता अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like करें मेरे चैनल को subscribe करें मिलते हैं अगले वीडियो में धन्य करें अगर